यह operators कुछ operators हैं यह interview में या किसी कोई भी company आती है तो return test में 5-6 operator के precedence rule पे question दाते हैं एफ्रोक्स 5-6 तो question दाते ही है operator के precedence rule पे तो यह सारे operator का use कर मैं coding करूँगा इन सारे operator को आप याद कर लें कैसे use करते हैं सारे operator का use कर मैं coding में बताऊंगा कैसे कैसे use करते हैं सारे operator का यह देखिए पहला है function call operator यह bracket है function call operator यह है subscribe operator यह देखिए subscribe operator अगर आप array में पढ़े होंगे तो array में इस operator का यूज़ करते हैं हम लोग c में अगर पढ़े होंगा c में array तो इस operator का यूज़ करते हैं यह जो operator है जब कोई हम function लिखते हैं local variable में उसके बाद से जो bracket शुरू होता है यह bracket वो होता है element selector operator यह operator लगवाग साथ pointer में यूज़ करते हैं हम लोग boolean note यह देखिये binding note इन सब का भी यूज़ करूँगा मैं post pre increment, post pre decrement, unary minus, type cast, difference operator, address operator, size of operator, multiplication operator, division operator, modulus operator, addition operator, subtraction operator, left shift operator, right shift operator, lower than operator lower or equal operator, greater than operator, greater or equal to operator, equal operator, not equal operator, binary and binary एक जोर इस operator का यूज़ करूँगा मैं इस operator को यूज़ मैं बीना delay जब मैं एक बीडियो बनाऊंगा जिसमें मैं without delay यूज़ किये हुए इस operator का यूज़ करूँगा उसमें जब डिले नहीं लगेगा उसके बदल यह operator लगेगा यह operator टॉगलिंग का काम करता है हमारे प्रोटियेस साफ़ट्वेर पे चाहिए operator टॉगलिंग का काम करेगा बिलिंग कर्वाने का काम करेगा बुलियन एंड बुलियन और यह देखें कंडिशनल ओपरेटर एसाइमेंट ओपरेटर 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 इसका प्रिसिटेंस रूल सबसे लो होता है कॉमा ओपरेटर का आप इन सारे ओपरेटर को याद कर लिजिए आपको कंपनी के रिटेंट टेस्ट में चार से पर्षुटी देना चाहिए पहले किसे देना चाहिए तो इन सब पर कोशन आता है अब देखिये हमारा इफ एस्टेटमेंट इन इंबेडर शिस्टम हम लोग चार श्टेटमेंट पर हैंगे इसे इस नेस्टड उफ इस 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 लेडर तो सिम्पलिफ में क्या होता है न यहां पे हम if operator का यूज़ करेंगा जब मैं coding करूंगा तो आपको इस operator का यूज़ पता चल जाएगा देखिए if is operator अगर मेरा कोई भी condition अगर यह true है अगर यह true है मेरा condition तो यह चलेगा और अगर यह false रहता है तो फिर यह चलता है यह होगा if is if is condition if the boolean expression if it relates to true then the if block will be executed otherwise the is block will be executed nested of if is if text expression 1 a statement to be executed if text expression अगर पहला true हो इसमें से क्या उता है इन if is if इसमें से आप किता भी लगा सकते है उसित फिसी of last means in में विनसे जो जो ब्लोक मतलब यह हमारे अगर 5 इस्ट्रू हो तो वो चलेगा अगर second true तो वो चलेगा खर तर्डू हो तो चलेगा तीनों अगर false हो गया यह तीनों अगर तो फिर यह चलेगा All statement to be executed if all test expressions are false और इन समय से सारे false हो गये हैं तो फिर यह चलेगा इस सवाल पाट चलेगा यह सफ लेडर है condition डाल दिये if is safe इस फिर बाद में कोई default ब्लोक चलेगा अब आये while, while condition इसका सबसे ज़्यादा यूज है हमारे coding में while का जब भी हमें कोई loop बार बार चलाने का हो जब भी program हमेरा चलता रहा चलता रहा चलता रहा infinite time तक चलता रहा तो उसके लिए हम लोग while यूज करते हैं while body of loop यहां पर हम कुछ भी लिख दी है port beach, call to zero b, किसी LED को seven segment display का code कुछ लिख दी है motor का code हो या LCD का code हो अगर इस while expression के अंदर हम लिख दी है तो मेरा वो program चलता रहा चलता रहा चलता रहा कभी बंद नहीं होगा हम इसा execute होते रहेगा for loop in embedded system पहले condition डाल दी है फिर condition increment और decrement अगर हमारा साथ LED लगे हुए है आठ LED लगे हुए है तो zero से seven तक हमको एक-एक LED shift करवाना है और इसका increment करवाना है इस तरह का coding करने करहेगा तो पहले initialize करेंगे first LED से मतलब i is equal to zero से कहां तक जाना है seven तक condition डाल seven तक जाएगा और increment एक-एक का increment करता रहे तो मैं यहाँ पे shift operator use कर लूँगा port B is equal to one shift operator shift shift i तो यहाँ पे वो चलता रहेगा लगिन जब मैं coding करूँगा तो आप इस सब चीजे के बारे में अच्छे से समझ जाएगा और वह ही अगर decrement करने कर रहे है तो बापस i is equal to seven condition डाल का मतलब साथ LED लगे हुए हम चाहते हैं कि इधर से एक-एक जलता जाए फिर बापस इधर से reverse हो तो इसके लिए भी हम use कर सकते हैं फॉर्क format of basic embedded system यह देखिए hatch include mega 16.h अगर आप mega 16.h पे काम कर रहे हैं तो mega 16 अगर आप mega 8.h पे काम कर रहे हैं तो mega 8.h लिखेगा तो जिस microcontroller पे आप काम कर रहे हैं तो आप उसी microcontroller का header file लिखेगा यह सब सारे जो इसके होते हैं library अब पहले से हमारे compiler में पहले से हमारे software में इन्विल्ट रहते हैं code vision avr और proteus मैं दो software पर काम करूंगा code vision avr पर coding करूंगा और उससे proteus software पर simulate करवाऊंगा जैसे हमने coding किया आप coding किये तो हम देखें कहां उसके लिए हम लोग proteus software यूज़ करते हैं उस पर बहुत सारे circuit का जो हता है library दिया हो रहता है उस सारे circuit को एक जगह collection करते हैं हम proteus software design करते हैं उसके बाद circuit का design करते हैं हम microcontroller में हम जो code vision avr में coding की हैं उस coding को हम microcontroller के अंदर inbuilt करते हैं proteus software के द्वारा उसके बाद हम उससे अपने output को देखते हैं कि हमने जो coding किया वो coding सही है या नहीं यह delay डॉट है delay इसके लगाते हैं कि माल लिया हम चाहते हैं कि मेरा कोई वी led 50 millisecond के बाद 100 millisecond के बाद blink करें तो इसके लिए हम लोग delay लगाते हैं अगर आप डिले नहीं लगाएगा तो फिर आपका आप एक जो रोपेटर लगा सकते हैं उससे भी आप टोगल करवा सकते हैं लेकिन डिले global variable जैसे मैंने 4 का आपको देखें मैंने यहां पर बता है 4 eyes call to 0 आई less than 7 यह तो आपको i क्या है हमारा compiler नहीं समझता है कि i क्या है तो इसे initialize करना पड़ता है global variable में यहां यहां पर initialize करना पड़ेगा unsign care integer i semicolumn यहां पर आप initialize कीज़ेगा तो जितना बार भी आप अपने code में i के फेलो लिखेगा वो बार बार उसे call कर लेगा तो इसे global variable करते हैं तो यहां पर क्या होगा यहांस हमरा body का part सुरू होगा यहांस हम coding करेंगे इसके अंदर while लगाएंगे for लगाएंगे port A, port B, pin B, direction register सब हम local variable में decide करेंगे लेकिन हम चाहते हैं कि कोई मेरा function call करे call कर लें जैसे i is call to 0 है तो i क्या है तो पता नहीं है न तो हम लोग यहां पर global में integer i semicolumn लगा देंगे तो जब भी i हम अपने code में कहीं भी i लिखेंगे तो उसे हमेशा वो call करता रहेगा अब variable store क्या होता है local variable क्या होता है global variable क्या होता है जो मैंने बताया हो ही है local variable are those variables which are declared inside in a particular function and these in a particular function and these variables can only be used in that particular only global variables are those variables which are declared before all the function after the header files यह इसे हम लोग header files बोलता है hash include mega session.h hash include delay.h यह हमारा header file है इसे mention करना परता अगर आप अपने code में delay लिख रहे हैं तो आप डिले का header file आपको mention करना होगा आप किस macro control का यूज कर रहे हैं तो उसका header file यूज करना है क्योंकि हर एक macro control का अलग-अलग purpose यूज करते हैं अलग-अलग function होता है उसमें उस तरह का coding किया हो रहता है कि आप इसको इसी purpose के लिए उच कर सकते हैं तो जो मेरा mega session dot है इसमें चार port होते हैं यह समय पहले वाले वीडियो में बता चुका हूँ जब में coding करूँगा तो और अच्छे से आपको सर्प्ची समझ में आएगा next video मेरा coding ही रहेगा और कैसे file बनाते है of mega 16.8 ddrx for setting the direction that is input or output direction resistance मतलब कि यह है कि आप microcontroller के अंदर आप coding किये हैं तो coding आप microcontroller के अंदर रखना चाहते हैं तो हमारा जो हो गया कि microcontroller के अंदर रखे हैं coding को रख दियें विल्ट कर दियें तो आप उस coding को देखे कर कहा से तो output आप LED लगाए 7 segment LCD लगाए इन सब चीजे लगाए बाहर से देखने के लिए तो आपको decide करना होगा कि आप क्या करना चाहते हैं आप अपने ड्रेक्शन रजिस्टर को input बनाना चाहते हैं या output बनाना चाहते हैं वही अगर आप देखिए जैसे आप sensor लगा दीजिए switch लगा दीजिए तो यह सब क्या होगा कि हम बाहर से externally हम microcontroller को यह सब चीज देंगे कि मेरा यह काम करें switch प्रेस करो तो मेरा LED ग्लो हो switch प्रेस करो तो मेरा 7 segment 5 प्रिंट हो switch प्रेस करो तो मेरे LCD पर यह प्रिंट हो तो आप पे decide है कि आप क्या लेना चाहते हैं जब मैं coding कर दिया फिर देखे 0 कि वह आप पे depend है port B को DDR B को मैंने one कर दिया DDR C को zero कर दिया कुछ pin को in कि या कुछ pin को out कर दिया आप किसी particular pin को भी in or out कर सकते हैं जैसे DDR A.5 तो इससे क्या होगा कि पांचमा pin रेजिस्टर A का सिर्फ जो पांचमा pin होगा वो हमारा input होगा और DDR A.2 का तो आप इसे यूज कर सकते हैं switch वगएरा sensor वगएरा क्योंकि switch तो एक ही दो लगए अगर आपको प्रोजेक्ट बनाईएगा तो इसमें switch तो एक ही दो तीन चार रहेंगे maximum पांच रहेंगे maximum तो सारे port का आपको जित्ते port का ज़रुरत है आप उता ही यूज के जिए बाग to assign the value of port 11000 value assign करने के लिए हम लोग port यूज करते हैं इसके particular के लिए भी आप port यूज करते हैं port 4.1 मदब सिर 0.4 का जो होगा वही हमारा काम करेगा पिन में देखिए this register is used to read the value of port जो port में रहते हैं उसके value को read करने के लिए हम लोग पिन यूज करते हैं पिन B.5 equal to equal to 0 यह assignment operator है पिन C equal to equal to 0 B अब कुछ भी है पिन C में आप सब को ले लिए 11 तो आप पे डिपेंड है आपकी क्या करना चाहते हैं देखिए how to use direction port और पिन मैं पहले भी वीडियो में बता चुका हूं आज फिर बता रहा हूं क्योंकि next वीडियो मेरा coding रहेगा और हम नहीं चाहते हैं कि आपको confusion रहे direction direction Richard क्या होता है port क्या होता है फिन क्या होता है तो आप इसे समझे लिए डी Sandyあस मतलब direction या तो in कर सकते हैं चाल हो यह आपपे the microphone ये जह सकते हैं अप्सक्राइश om के लिए हम लोग पोर्ट करते हैं मैंने कोडिंग किया तो इसका आउटपूट देखेंगे कहां LCD पे सेवन सिंग्मेंट पे LED पे तो वह आउटपूट के लिए देखें मैं क्या होता है आउटपूट से मैं मैं मीठीरो कंट्रोल मतलब समय सेंसर हो इसा मेरा ओटपूट डिवाइस हुआ इसमें हम जो भी करेंगे सिस्के लिए कोडिंग जो भी पिर करेंग वह क्या मा और आटपूट तब आप DDRX यूज़ किज़ेगा LED क्या होगा LED क्या होगा कि it is a PN junction diode which emits light when activated when a suitable voltage is applied to the leads electrons are able to re-combine with electron holes within the device releasing energy in the form of photons इसे का नाम लोगो दिखता है LED ये देखे symbol है anode और cathode ये देखे LED है ये एनोड जो बड़ा पार्ट है LED का ये देखे बड़ा पार्ट है ये नोड पोजेटिव जो छोड़ा पार्ट है ये कैथोर्ड लीडी है बागी सब आप Wikipedia sources है आप पड़ सकते हैं ये देखे मैक्रो कंट्रोलर है हमारा मैक्रो कंट्रोलर है ये क्या होता है इसके बेस में हम लोग सोल्डिंग करते हैं इसके बेस में सोल्डिंग करते हैं और क्या होता है इसमें को हम इन विल्ट करते हैं और इस इस की पीन को इसमें हम fit करते हैं यह हमारा यह base है microcontroller का इसको इसमें fit करते हैं हम coding अगर आप real में project Proteus पे तो आपको मैं दिखा जूँँगा कैसे करते हैं real में जब project बना यह उसके लिए IC burner आता है 80 mega 8 का अलग burner आता है 80 mega 16 का अलग burner आता है तो मैं उन सब का एक video डाल दूँगा कि कैसे हम लोग inbuilt करते हैं आपको बहुत सारे साइट पे मिल जाएगा आपको IC burner 400-500 के आते हैं असपास IC burner तो आप उससे इसमें coding कर inbuilt कर सकते हैं और real में project बना सकते हैं मैं सब के video डाल दूँगा हमारे वीडियो उसको share किजे comment और like subscribe किजे thank you friends